परिचय। आत्या अपने माता-पिता के साथ चेन्नई में रहती है। उसकी चाची मुंबई में रहती है। वह हर साल अप्रैल के महीने में अपनी चाची के घर घूमने आती है। अतः वह दक्षिण से पश्चिम दिशा की ओर सफ़र करती है। इस अध्याय में आप दिशाओं के विषय में जानेंगे। आओ सीखें। चार मुख्य दिशाओं को पहचानना। किसी स्थान की स्थिति को जानने के लिए दिशा सूचक का प्रयोग करना। सामान्य दिशाएँ। बाईं तरफ़ मुड़ें, दाईं तरफ़ मुड़ें, सामने की तरफ़ चलें, वापस पीछे आएँ। जब लोग हमसे दिशाओं के विषय में पूछते हैं, तब हम इन शब्दों का ही प्रयोग करते हैं। चार सामान्य दिशाओं, बाएँ, दाएँ, सामने और पीछे को बताने के लिए हम अपने हाथों का भी प्रयोग कर सकते हैं। मुख्य दिशाएँ। चार मुख्य दिशाएँ होती हैं। ये उत्तर, पूर्व, दक्षिण और पश्चिम हैं। इन दिशाओं को प्रदर्शित करने के लिए एन, ई, एस और डब्ल्यू इन चार शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ये जय है। वह सूरज की तरफ़ मुँह करके खड़ा हुआ है। सूरज पूर्व की तरफ़ से निकलता है, इसलिए पूर्व दिशा उसके सामने है। इसका मतलब है कि पश्चिम उसके पीछे की तरफ़ है, उत्तर दिशा उसके बाईं तरफ़ है और दक्षिण दिशा उसके दाईं तरफ़ है। दिल्ली की स्थिति। ये भारत का मानचित्र है। चार मुख्य दिशाएँ उत्तर, पूर्व, दक्षिण और पश्चिम मानचित्र पर दी हुई हैं। क्या आपको पता है कि दिल्ली भारत की राजधानी है और ये भारत के उत्तर में स्थित है? दिशा सूचक। ये एक दिशा सूचक है। ये एक प्रकार का यंत्र है जिसका उपयोग दिशाओं को जानने के लिए किया जाता है।
दिशा सूचक में एक तीर होता है, जिसमें एक सिर और एक पूंछ होती है। सिर हमेशा उत्तर दिशा की ओर संकेत करता है और पूंछ हमेशा दक्षिण की ओर संकेत करती है। आओ खेलें। दिशा को पहचान कर उसके सही नाम पर क्लिक करें। हमने क्या चर्चा की? उत्तर, पूर्व, पश्चिम और दक्षिण चार मुख्य दिशाएँ हैं। दिशा सूचक का प्रयोग दिशाओं को जानने में किया जाता है।